अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel. I hope you all are doing good. आज हम पढ़ेंगे बायोलॉजी के चैप्टर नंबर एट जिसका नाम है nutrition, और उसमें हम डिस्कस करेंगे रोल ऑफ liver को। तो सबसे पहले हम liver की कुछ करैक्टरिस्टिक्स और उसकी लोकेशन के बारे में पढ़ेंगे। Liver is the largest gland of body. हमारी बॉडी का सबसे बड़ा ग्लैंड जो है वो liver है। यानी liver एक ऐसा ऑर्गन होता है, एक ऐसी चीज़ होती है जो कि हमारी बॉडी के अंदर कुछ ना कुछ सिक्रीट करती है। कुछ कोई जिस तरह वो कोई जूस भी हो सकता है, कोई हार्मोन भी हो सकता है, तो उसको हम ग्लैंड कहते हैं। अब हमारी बॉडी में जितने भी ग्लैंड्स हैं, liver उन सब में से बड़ा होता है और ये मल्टी लोब्ड होता है। अब मल्टी लोब्ड का मतलब ये होता है कि इसके एक से ज़्यादा पार्ट्स होते हैं, एक से ज़्यादा लोब्स होते हैं। और इसकी जो अपीयरेंस होती है वो डार्क रेडिश कलर की होती है, डार्क रेड कलर का होता है ये। हमारा जो अगर हम पेट के एरिया को देखें तो ये हमारे एब्डोमेन यानी पेट की राइट साइड पे होता है और डायाफ्राम के नीचे होता है। डायाफ्राम जैसे कि आपको पता है कि ये एक मसल्स की शीट होती है जो कि लंग्स के नीचे होती है। In an adult human it weighs about one point five kilograms and is the size of football. अब एक एडल्ट इंसान में इसका जो वेट होता है वो वन पॉइंट फाइव केजी यानी वन एंड हाफ केजी का होता है और ये इसका जो साइज़ है ये एक छोटे से फुटबॉल जो है उसके साइज़ का होता है। A pear shaped greenish yellow sac that is gallbladder lies along the right lobe of the liver on ventral side. अब अगर आप इस पिक्चर में देखें कि liver के नीचे एक ग्रीनिश येलो कलर का एक स्ट्रक्चर है जिसको हम गॉल ब्लैडर कहते हैं। ये गॉल ब्लैडर जो है इसको हम आम जुबान में पित्ता भी कहते हैं और ये liver की वेंट्रल साइड पे लोकेट करता है, यानी liver के नीचे वाली साइड पे। और जो liver का राइट साइड वाला जो पार्ट है, जो लोब है, उसके नीचे लोकेट करता है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि liver जो है इसका हमारी डाइजेशन में क्या रोल होता है, क्या किरदार होता है। liver जो है, जैसा कि हमने कहा कि liver एक ग्लैंड होता है, यानी ये कुछ ना कुछ सिक्रीट करता है। तो liver जो है वो बेसिकली bile को सिक्रीट करता है। अब bile जो है ये एक जूस होता है जो कि हमारे गॉल ब्लैडर के अंदर स्टोर होता है, यानी हमारे पित्ते के अंदर जो है bile जो है वो स्टोर होता है और liver इसको सिक्रीट करता है। When gallbladder contracts, bile is released into duodenum through common bile duct. अब liver जो है इस ये bile को जब सिक्रीट करेगा तो गॉल ब्लैडर के अंदर वो स्टोर हो जाता है, जबकि गॉल ब्लैडर जो है जब ये सुकड़ता है, जब ये कंट्रैक्ट करता है, तो bile जो है वो हमारी डुओडेनम यानी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो है वो रिलीज हो जाता है।
अब वो गॉल ब्लैडर में से डुओडेनम के अंदर जिस रास्ते के थ्रू जाएगा या जिस नाली के ज़रिए जाएगा उसको हम common bile duct कहते हैं। bile जो है ये इसके अंदर कोई एंजाइम्स नहीं होते, जबकि इसके अंदर bile सॉल्ट्स होते हैं। अब ये सॉल्ट्स जो हैं ये कुछ एंजाइम्स की हेल्प करते हैं ताकि ये जो हमारे खाने में फैट्स या लिपिड्स होते हैं उनको इजीली डाइजेस्ट कर सके। तो जैसा कि हमने देखा कि डाइजेशन के अंदर इम्पोर्टेंट रोल होता है liver का। अब डाइजेशन के अलावा भी बॉडी में बहुत से इम्पोर्टेंट जो फंक्शंस हैं वो liver के होते हैं। उनमें से सबसे पहला फंक्शन ये है कि liver डी एमाइनेशन करता है। डी एमाइनेशन का मतलब ये होता है कि जो हमारी बॉडी में अमीनो एसिड्स बनते हैं प्रोटीन से, उन अमीनो एसिड्स के अंदर एक अमाइनो ग्रुप होता है जिसको रिमूव करता है liver. अब अमाइनो एसिड का जो रिमूवल का प्रोसेस है उसको हम डी अमाइनेशन कहते हैं। इसके अलावा डाइजेशन के दौरान हमारी बॉडी में एक जहरीली गैस बनती है जिसको हम अमोनिया कहते हैं। अब अमोनिया जो है ये हमारी बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होती है, इसीलिए liver जो है अमोनिया को लेस टॉक्सिक फॉर्म में यानी कि थोड़ी सी कम जहरीली फॉर्म में कन्वर्ट करता है जिसको हम यूरिया कहते हैं। इसके अलावा हमारी बॉडी में जो कुछ ओल्ड रेड ब्लड सेल्स होते हैं, थोड़े पुराने रेड ब्लड सेल्स होते हैं जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती, तो liver जो है उनको डिस्ट्रॉय कर देता है, बॉडी से ख़त्म कर देता है। इसके अलावा हमारे ब्लड के अंदर एक प्रोटीन होती है जिसको हम fibrinogen कहते हैं। fibrinogen जो है ये एक ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन होती है, यानी ब्लड को रोकने के काम आती है। तो liver जो है ये fibrinogen को भी ब्लड के अंदर बनाता है। इसके अलावा हमारी बॉडी के अंदर जब हम खाना खाते हैं तो वो फूड जो है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है और वो ग्लूकोज जो होता है वो हमारी बॉडी में एनर्जी देने का काम करता है। लेकिन जब हमारी बॉडी को ज़्यादा ग्लूकोज नहीं चाहिए होता तो वो ग्लूकोज जो है वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये ग्लाइकोजन जो है ये बॉडी के अंदर या तो liver में स्टोर होता है या मसल्स के अंदर स्टोर होता है। और जब हमें ज़्यादा ग्लूकोज की ज़रूरत होती है तो ये जो स्टोर्ड ग्लाइकोजन होता है ये ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है और वो ग्लूकोज हमारी बॉडी यूज़ कर लेती है। अब ये जो ग्लूकोज से ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होने का प्रोसेस है और जो ग्लाइकोजन से दोबारा ग्लूकोज बनने का प्रोसेस है, ये कन्वर्जन जो है ये liver के अंदर होती है। ये सारा जो ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म होता है ये liver कंट्रोल करता है। इसके अलावा liver का एक ये भी फंक्शन होता है कि ये कोलेस्ट्रॉल बनाता है। अब ये कोलेस्ट्रॉल कैसे बनाता है? ये कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स को कन्वर्ट करता है लिपिड्स में, यानी फैट्स में कन्वर्ट करता है और इस तरह से कोलेस्ट्रॉल बनाता है।
इसके अलावा हमारी बॉडी का जो एक टेम्परेचर मेंटेन करना होता है वो भी liver करता है, यानी liver जो है वो बॉडी के अंदर हीट को प्रोड्यूस करेगा ताकि ज़्यादा सर्दी में हमारा बॉडी का टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहे। इसके अलावा हमने पढ़ा था कि हमारी जो डाइट है उसके अंदर कुछ फैट सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं, जैसे विटामिन ए, डी, ई और के। तो ये फैट सॉल्युबल विटामिन्स जो हैं ये भी हमारे liver के अंदर स्टोर हो जाते हैं। इसके अलावा कुछ मिनरल्स होते हैं जैसे कि आयरन, ये भी liver के अंदर स्टोर होते हैं। सो I hope that आज का लेक्चर आपको समझ आया होगा, और अगर समझ आया है so do like, comment and share and subscribe to my channel. Thank you.